नमस्कार, मैं Dushyant singh एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत ही बढ़िया तरीके से चल रही होगी। UPPSC RO ARO exam में 2001 से लेकर के 2021 तक जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं, चाहे प्रीलिम्स की बात करें चाहे मेंस की बात करें, क्योंकि आपको पता है कि प्रीलिम्स और मेंस का जीएस का जो सिलेबस है वो लगभग एक जैसा है। तो अब तक पिछले पेपर्स में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन सभी को सब्जेक्ट वाइज यहाँ से मैं आपको कंप्लीट करा रहा हूँ। और इस संबंध में सबसे पहले हमने वर्ल्ड ज्योग्राफी को लिया है। वर्ल्ड ज्योग्राफी का एक पार्ट आप पहले देख चुके हैं, ये दूसरा पार्ट है। इसी के साथ में 2001 से लेकर के 2021 तक के विश्व भूगोल के जितने भी प्रश्न हैं वो आपको यहाँ से मिल जाएंगे। इनसे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, कौन-कौन से ऐसे टॉपिक हैं जहां से बार-बार आयोग प्रश्न पूछ रहा है, और इसी के आधार पर आप अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। इसके बाद में यानी आज वर्ल्ड ज्योग्राफी खत्म हो जा रही है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के हिसाब से। इसके बाद में कल आपको जो वीडियो मिलेगी वो मिलेगी आपको एनवायरनमेंट और इकोलॉजी के सारे क्वेश्चंस 2001 से लेकर के 2021 तक आपके पर्यावरण और पारिस्थितिकी से जुड़े हुए जितने भी क्वेश्चंस हैं वो आपको मैं कल प्रोवाइड कर दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 2016 में जो पहला क्वेश्चन पूछा गया वो था नीली नील नदी से जुड़ा हुआ। मैंने आपको पहले भी बताया था कि इसमें जो जो चीज़ें मैंने हाईलाइट कर रखी हैं वो इसलिए हाईलाइट कर रखी हैं ताकि आपको ये अंदाज़ा लगे कि यही क्वेश्चन पूछा गया है या इसी टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। तो जो क्वेश्चन पूछा गया है उसी को मैंने हाईलाइट किया है, तो इससे आप यहाँ से अंदाज़ा लगाते चलेंगे। तो नीली नील नदी से जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछा गया और ये क्वेश्चन पूछा गया कि किस झील से ये नदी निकलती है। तो ये नदी जो है ताना झील से निकलती है। ताना झील कहाँ पे है सर? इथोपिया में है। और नीली नील नदी जो है ये इथोपिया की सबसे लंबी नदी है, ठीक है। नीली नील नदी खार्तून में, खार्तून कहाँ पे है? सूडान में। तो खार्तून में ये सफ़ेद नील नदी से मिलती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नीली नील नदी की बात हो रही है। नीली नील नदी ताना झील से निकलती है। ताना झील इथोपिया में है और इथोपिया में नीली नील नदी जो है ये बहते हुए खार्तून में जाती है। खार्तून में ये सफ़ेद नील से मिल जाती है और वहाँ पर नीली नील नदी और सफ़ेद नील नदी मिलकर के नील नदी का निर्माण करती हैं, यानी ये नील नदी के रूप में यहाँ से आगे बढ़ती है। नील नदी के बारे में आपको पता ही होगा, ये मिस्र में बहती है, इजिप्ट में, और इसी वजह से इजिप्ट को नील नदी का वरदान कहा जाता है। नील नदी जो है अफ्रीका कॉन्टिनेंट की सबसे लंबी नदी है, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी है। सेकंड क्वेश्चन था सागरों का पश्चिम से पूर्व क्रम। ये चार सागर आपको दे रखे थे, भूमध्य सागर, काला सागर, कैस्पियन सागर और अरल सागर। अरब सागर की बात नहीं हो रही है, ये अरल सागर है, ठीक है। तो ये क्रम है, ये पहले से ही मैंने यहाँ पे लगा रखा है। वेस्ट टू ईस्ट के अगर आधार पर देखा जाए तो सबसे पश्चिम में पड़ता है इन चारों सागरों में से भूमध्य सागर, इसके बाद में काला सागर, फिर कैस्पियन सागर, फिर अरल सागर। अब इसके बारे में थोड़ी थोड़ी जानकारी देख लेते हैं। भूमध्य सागर जो है ये यूरोप और अफ्रीका महाद्वीप के बीच अवस्थित है। काला सागर जो है ये यूरोप और पश्चिम एशिया के बीच में है। इसके साथ साथ यूक्रेन, रोमानिया, बुल्गारिया, तुर्की, जॉर्जिया और रूस से ये सागर जो है घिरा हुआ है।
कैस्पियन सागर की बात करें तो ये ईरान और रूस के बीच स्थित है। इसकी तटरेखा पर अजरबैजान, ईरान, कजाकिस्तान, रूस और तुर्कमेनिस्तान जैसे देश आते हैं। ये खारे पानी की सबसे बड़ी झील के रूप में भी जाना जाता है कैस्पियन सागर। अरल सागर की बात करें तो ये रूस में है और इससे जुड़े हुए देशों की बात करें तो कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान इसके आसपास के कंट्रीज हैं। इसके बाद में अगला क्वेश्चन था नदियों से जुड़ा हुआ। नदियां जो है कहाँ पे प्रवाहित होती हैं, तो कुछ नदियों के नाम दे रखे थे जैसे लीना नदी, आमूर नदी, टिग्रिस नदी और माही नदी। लीना नदी जो है ये रूस की नदी है, ये आर्कटिक सागर में प्रवाहित होती है। आमूर नदी ये रूस और चीन में इसका जो है प्रवाह क्षेत्र है, ये प्रशांत महासागर में प्रवाहित होती है। टिग्रिस नदी ये तुर्की, सीरिया और इराक में पड़ती है, ये फारस की खाड़ी में प्रवाहित होती है। इसके अलावा चौथा जो था माही नदी, ये भारत की नदी है, मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात में इसका प्रवाह क्षेत्र है, ये अरब सागर में जाकर के गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, करीबा बांध। करीबा बांध किस नदी पर है? तो करीबा बांध जाम्बेजी नदी पर है और जाम्बेजी नदी जो है ये जाम्बिया और जिम्बाब्वे के बीच में नेचुरल बाउंड्री बनाती है, प्राकृतिक सीमा का निर्माण करती है। इसके अलावा अफ्रीका महाद्वीप के अन्य बांधों की बात करें तो एक आसवान बांध है जो काफ़ी बार पूछा गया है, पीसीएस प्रीलिम्स में भी पूछा गया है। आसवान बांध मिस्र में है और ये नील नदी पर बना हुआ है। इसके साथ साथ आसवान बांध जो है अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा बांध भी है। इसके अलावा कैंजी बांध जो है ये नाइजर नदी पर है। सेन्नार बांध जो है ये नीली नील नदी पर है। यूएसए के पोत निर्माण केंद्र, ठीक है, ये जो है निर्माण केंद्र जो हैं ये यूएसए के किस किस प्रांत में पड़ते हैं उससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन था। तो ह्यूस्टन पोत निर्माण केंद्र जो है ये टेक्सास प्रांत में है। टेक्सास प्रांत मतलब ये चारों प्रांत जो हैं ये यूएसए के ही प्रांत हैं, याद रखिएगा। स्पैरोज पॉइंट पोत निर्माण केंद्र ये मैरीलैंड और न्यू ऑरलियंस पोत निर्माण केंद्र ये लुइजियाना प्रांत में है। कैमडेन पोत निर्माण केंद्र ये न्यू जर्सी प्रांत में है। वायुमंडल की लंबवत संरचना में सबसे निचली सतह कौन सी है? लंबवत संरचना का मतलब नीचे से ऊपर, क्योंकि पृथ्वी के समीप अगर देखेंगे, जैसे मान करके चलिए ये धरातल है और धरातल के ऊपर सबसे पहला मंडल जो पाया जाता है एनवायरनमेंट का वो क्षोभ मंडल है, उसके ऊपर समताप मंडल है, फिर उसके ऊपर ओजोन मंडल है। हालांकि जो ओजोन परत है वो समताप मंडल में ही पाई जाती है, लेकिन यहाँ पर ओजोन मंडल किस लिए लिखा गया है, क्योंकि समताप मंडल में जहाँ पर ओजोन का जो है एक, एक तरीके से कैसे उपस्थिति रहती है ओजोन की, तो उसको ओजोन मंडल कह देते हैं। तो ओजोन मंडल के बाद में ऊपर आता है आपका आयन मंडल, आयनोस्फीयर, और सबसे लास्ट में सबसे ऊपर वाला जो मंडल है वो एक्सोस्फीयर है, बाह्य मंडल, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे आयन मंडल जो है इसमें रेडियो संचार से जुड़ी हुई गतिविधियाँ होती हैं, रेडियो कम्युनिकेशन के लिए जाना जाता है। ओजोन मंडल में ओजोन लेयर होती है। समताप मंडल जो है ये जो है यहाँ का ताप जो है वो बड़ा नियत रहता है और ख़ास करके जो जेट विमान होते हैं उनके लिए आदर्श स्थितियाँ उड़ने के लिए समताप मंडल में पाई जाती हैं। और मौसम से जुड़ी हुई जितनी भी गतिविधियाँ होती हैं, घटनाएं होती हैं, वो सभी कहाँ होती हैं? ट्रोपोस्फीयर में होती हैं, क्षोभ मंडल में होती हैं, ठीक है।
लौह अयस्क उत्पादन क्षेत्रों से जुड़ा हुआ क्वेश्चन, कारागंडा लौह लौह अयस्क उत्पादन केंद्र ये कहाँ पे है? ये कजाकिस्तान में है। क्रिवाईराग ये यूक्रेन में है। सारबोल्सबर्ग और एर्जेबर्ग ये जर्मनी के लौह अयस्क उत्पादन क्षेत्र हैं और नॉर्मंडी और पिरनीज ये फ्रांस के लौह अयस्क उत्पादन केंद्र हैं। ये लास्ट वाला जो है फेवरेट क्वेश्चन है, काफी बार पूछा गया है यूपीपीसीएस प्रीलिम्स में, याद रखेंगे नॉर्मंडी वाला। नॉर्मंडी लौह अयस्क उत्पादन क्षेत्र कहाँ पे है? फ्रांस में है। औद्योगिक प्रदेशों से जुड़े हुए क्वेश्चंस भी लगातार पूछे जा रहे हैं। इसमें आप देखेंगे तो ये दूसरा वाला जो है रूर औद्योगिक प्रदेश, ये आप अगर यूपीपीसीएस के प्रीलिम्स के पेपर्स उठा करके देखेंगे तो बहुत सारे पेपर्स में आपको ये रूर औद्योगिक प्रदेश वाला क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ठीक है, तो लॉरेन औद्योगिक प्रदेश जो है ये कहाँ का औद्योगिक प्रदेश है? ये फ्रांस में पाया जाता है और ये किसके लिए प्रसिद्ध है? लौह इस्पात उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। रूर औद्योगिक क्षेत्र जो है ये जर्मनी का औद्योगिक क्षेत्र है, विशेष रूप से यहाँ कोयला उद्योग से जुड़ी हुई गतिविधियां होती हैं। ब्रिस्टल औद्योगिक प्रदेश ये यूनाइटेड किंगडम यानी ब्रिटेन का है, ये विशेष रूप से एटॉमिक एनर्जी से जुड़ी हुई, सॉरी एटॉमिक इंजीनियरिंग से जुड़ी हुई और विमान निर्माण से जुड़ी हुई गतिविधियों के लिए जाना जाता है। सैक्सोनी औद्योगिक प्रदेश जो है ये जर्मनी का है और ये ऑटोमोबाइल उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, कौन अफ्रीका के पश्चिमी तट पर स्थित नहीं है? चार देश थे, गैबन, लाइबेरिया, अंगोला और बोत्सवाना। तो इसमें से बोत्सवाना जो है अफ्रीका के वेस्टर्न कोस्ट पर इसकी जो है अवस्थिति नहीं है। बाकी के जो तीन देश हैं गैबन, लाइबेरिया, अंगोला, ये अफ्रीका के पश्चिमी तट पर जो है इनकी अवस्थिति पाई जाती है। भूस्थिर कृत्रिम उपग्रह का आवर्तकाल कितना होता है? 24 घंटा होता है। पृथ्वी से 36 किलोमीटर, छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर जो है ये जो कंडीशन है कौन सी, भूस्थिर अवस्थिति ये पाई जाती है। यहीं पर जो है ज़्यादातर सैटेलाइट जो होते हैं जो छोड़े जाते हैं यहाँ से, वो जो है वहाँ पर लॉन्च किए जाते हैं, मतलब वहाँ पर इनकी अवस्थिति होती है। यहाँ से जब सैटेलाइट छोड़े जाते हैं तो ये वहीं पर चक्कर काटते रहते हैं भूस्थिर अवस्थिति में। कारकाटोआ ज्वालामुखी पर्वत ये कहाँ पे है? ये इंडोनेशिया में है। इसके अलावा कुछ और ऑप्शन के हिसाब से जो ज्वालामुखी पर्वत थे उनको भी मैंने यहाँ पर लिख दिया है, जैसे फ्यूजीयामा, ये भी एक ज्वालामुखी पर्वत है, कहाँ पे पाया जाता है? जापान में। माउंट एटना ज्वालामुखी पर्वत ये इटली में है। और सेंट हेलेंस ज्वालामुखी पर्वत जो है ये कहाँ पे है? संयुक्त राज्य अमेरिका में है। उत्तरी अमेरिका के वृहद झील प्रदेश में कौन से उद्योग सबसे ज़्यादा विकसित हैं? तो यहाँ पर इस्पात और इंजीनियरिंग उद्योग विशेष रूप से ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। पंपास मैदान कहाँ पे पाए जाते हैं? ये अर्जेंटीना में पाए जाते हैं। पंपास मैदान अर्जेंटीना में खेती के प्रमुख क्षेत्रों के रूप में देखे जाते हैं। यहाँ पर फसलों से जुड़ी हुई गतिविधियाँ होती हैं। इसके साथ साथ ये घास के मैदानों के रूप में भी देखे जाते हैं। पंपास मैदानों की जो मिट्टी होती है वो काफ़ी उपजाऊ होती है। इसके साथ साथ कभी-कभी ये भी पूछ लिया जाता है कि पंपास मैदान किस प्रकार की जलवायु में पाए जाते हैं, तो यहाँ पर शीतोष्ण प्रकार की जलवायु देखने को मिलती है।
नदियों के किनारे स्थित नगरों से जुड़े हुए क्वेश्चंस भी काफ़ी बार पूछे जाते हैं। जैसे बॉन नगर जो है ये किस नदी के किनारे स्थित है, तो ये राइन नदी के किनारे स्थित है। बॉन नगर जर्मनी का एक शहर है। काहिरा या इसको कायरो भी कहा जाता है, ये मिस्र की जो है राजधानी है, ये नील नदी के किनारे है। न्यूयॉर्क जो है ये हडसन नदी के किनारे है और ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना ये डैन्यूब नदी के किनारे है। ये 2016 के क्वेश्चंस थे सारे प्री मेंस के। अब 2017 में कौन कौन से क्वेश्चंस पूछे गए? ये सबसे पहला क्वेश्चन था चुकी कामाटा खान जो है ये चिली में है, ये किस धातु के लिए जो है प्रसिद्ध है? तांबे की खानें यहाँ पर पाई जाती हैं। तो चुकी कामाटा खान जो है ये तांबे की खान है, चिली में पाई जाती है। इसके अलावा आपको ये भी पता होगा कि तांबे का सबसे ज़्यादा प्रोड्यूसर जो है वो भी चिली है, ठीक है। इसके बाद में पेरू आता है, इसके बाद में चाइना आता है। अब ये घास के मैदानों से जुड़ा हुआ क्वेश्चन देखना आपने 2016 में भी देखा था, पंपास क्वेश्चन पूछा गया था। अब यहाँ पर फिर घास के मैदानों से जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछा गया। इससे क्या होता है, यही आइडिया लगता है कि किस किस तरीके से हमको तैयारी करनी है, कौन कौन से ऐसे स्पेसिफिक टॉपिक हैं जो बार बार रिपीट हो रहे हैं, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो उनका आइडिया जो है वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही लगता है। तो इसी वजह से ये बहुत ज़रूरी हो जाती हैं चीज़ें। पंपास मैदान अर्जेंटीना में थोड़ी देर पहले हमने देखा था। पुस्टेज घास के मैदान जो है ये हंगरी में पाए जाते हैं। वेल्ड जो है ये दक्षिण अफ्रीका के घास के मैदान है और डाउन्स जो हैं ये ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। जापान के चार द्वीपों का क्रम यूपीपीसीएस का सबसे फेवरेट क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। जापान के चार जो द्वीप हैं होक्काइडो, होन्शु, शिकोकू और क्यूशु, इनका क्रम पूछा जाता है। उत्तर से दक्षिण पूछ लेता है, कभी-कभी दक्षिण से उत्तर पूछ लेता है, या इस तरीके से पूछ लेता है निम्न में से कौन जापान का एक द्वीप नहीं है। तीन दे देगा आपको, एक अलग से दे देगा, तो आपको उसमें से छांटना होता है। और इसके साथ साथ इसके साथ साथ ये भी पूछ लिया जाता है कि जापान का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, ठीक है। तो होक्काइडो, होन्शु, शिकोकू और क्यूशु, ये उत्तर से दक्षिण क्रम है। सबसे नॉर्थ में होक्काइडो पड़ता है, उसके बाद में दक्षिण की तरफ जैसे जैसे आते हैं तो होन्शु द्वीप, होन्शु द्वीप के बाद में शिकोकू द्वीप और सबसे लास्ट में पड़ता है आपका दक्षिणतम द्वीप जो है वो क्यूशु है। इसमें से होन्शु द्वीप जो है वो सबसे बड़ा द्वीप है। अगला क्वेश्चन था लोम्बोक जल डमरू मध्य से जुड़ा हुआ। लोम्बोक जल डमरू मध्य कहाँ पे है? ये इंडोनेशिया में बाली और लोम्बोक द्वीपों के मध्य है। ये जावा सागर को हिंद महासागर से जोड़ने का काम करता है लोम्बोक जल डमरू मध्य। गर्म और ठंडी जलधाराओं से जुड़ा हुआ क्वेश्चन, इस तरीके से यहाँ से प्रश्न बनते हैं कि निम्न में से कौन सी एक गर्म जलधारा नहीं है। तीन गर्म जलधाराओं का नाम दे दिया, एक ठंडी उसमें बीच में जो है उसने रख दी, ठीक है, तो उसको जो है याद करना होता है। तो यहाँ पर मैंने कुछ गर्म और ठंडी जलधाराओं को यहाँ पे लिखा हुआ है। जैसे गर्म जलधाराओं में ब्राज़ील की धारा हो गई, गल्फ स्ट्रीम धारा हो गई, फ्लोरिडा धारा हो गई, दक्षिणी इक्वेटोरियल धारा हो गई, सुशीमा की धारा हो गई, क्यूरोशियो धारा हो गई, ये सारी गर्म धाराएं हैं।
यहाँ पर आपको इनको सिर्फ देखना है, ठीक है, याद भी करना है। अगर आपने एनसीईआरटी वाली मेरी क्लासेस देखी हैं तो वहाँ पर अगर आप इनको देखेंगे तो आपको इनको याद करने की भी ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि वहाँ पर सारे कॉन्सेप्ट्स को बड़े डिटेल में बताया गया है। तो क्षेत्रों के हिसाब से, यानी किस क्षेत्र में किस तरीके की जलवायु है, किस तरीके का क्लाइमेट है, उस हिसाब से आप वहाँ पर अंदाज़ा लगा सकते हैं। अगर आपने कॉन्सेप्ट्स जो है बहुत अच्छी तरीके से पढ़े हुए हैं तो एनसीईआरटी ज्योग्राफी की क्लासेस, जिसको मैंने क्लास सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक आपको पहले ही कंप्लीट कराया हुआ है, वो अगर आपने देखी होंगी तो इन ठंडी और गर्म जलधाराओं को याद याद रखने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठंडी जलधाराओं में फॉकलैंड की धारा, बेंगुएला की धारा, Agulhas, Canary, Labrador, California, Humboldt, Humboldt को पेरुवियन धारा भी कहा जाता है, और कुरिल धारा, इसको ओराशियो या ओयासियो की धारा भी कहा जाता है। तो ये सारी ठंडी जलधाराएं हैं। देशों में राजधानियों से जुड़े हुए क्वेश्चंस भी लगातार पूछे जाते हैं। इसके साथ साथ कौन सा देश किस चीज़ का प्राथमिक रूप से निर्यात करता है, इससे जुड़े हुए क्वेश्चंस भी पूछे गए। तो चार देश जो है ये पेट्रोलियम का प्राथमिक निर्यातक है। प्राथमिक निर्यातक मतलब पूरे विश्व के आधार पर बात नहीं हो रही है, बात हो रही है कि कोई देश जो है वो प्राथमिक रूप से किस चीज़ का निर्यात करता है। तो चाड जो है प्राथमिक रूप से पेट्रोल का निर्यात करता है, नाइजर जो है ये यूरेनियम का निर्यात करता है, रवांडा ये कहवा और कॉफ़ी, ठीक है, कॉफ़ी का निर्यात करता है, बेनिन जो है ये कपास का निर्यात करता है। तो प्राथमिक रूप से जो निर्यातक चीज़ें हैं इन देशों की वो ये ये हैं, चाड की पेट्रोलियम, नाइजर की यूरेनियम, रवांडा में कहवा या कॉफ़ी और हेनिन या ये कपास के लिए। अब इन देशों की राजधानियों को भी देख लीजिए। चाड की राजधानी है एंडजामीना, नाइजर की राजधानी नियामे, रवांडा की राजधानी है किगाली और ये बेनिन जो है इसकी राजधानी है पोर्टोनोवो। पश्चिमी एशिया में सर्वाधिक तेल उत्पादक देश कौन सा है? तो सऊदी अरब सबसे ज़्यादा प्रोड्यूसर है। विश्व का सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादक जो देश है वो आपको पता ही होगा ब्राज़ील। तो ब्राज़ील के अलावा जो अन्य देश हैं उनको भी देख लीजिए। सबसे ज़्यादा प्रोड्यूसर है ब्राज़ील, इसके बाद में वियतनाम का स्थान आता है, फिर कोलंबिया और इसके बाद में इंडोनेशिया। निम्न में से कौन रूस के प्रमुख संसाधनों में से एक नहीं है? तो यूरेनियम जो है ये रूस का प्रमुख सोर्सेज नहीं है। यूरेनियम जो है रूस में प्रमुख संसाधन के रूप में नहीं पाया जाता है। इसके अलावा लौह अयस्क भंडारों की बात करें या कोयला भंडारों की बात करें या सोना भंडारों की बात करें, ये रूस के प्रमुख रिसोर्सेज के रूप में देखे जाते हैं। समुद्री चक्रवाती तूफान जो समय समय पर आते रहते हैं, इनसे जुड़े हुए क्वेश्चंस पूछे गए हैं। जैसे तौकते जो समुद्री चक्रवाती तूफान है ये 2021 में आया था, अरब सागर से उत्पन्न हुआ था। इसका नामकरण तौकते किसके द्वारा किया गया? म्यांमार के द्वारा किया गया। ये एक उष्णकटिबंधीय चक्रवाती तूफान था। इसका लैंडफॉल क्षेत्र जो था वो कहाँ था? गुजरात। लैंडफॉल क्षेत्र का मतलब जहां पर ये सबसे पहली बार जो है उत्पन्न हुआ या देखा गया। अन्य चक्रवाती तूफानों में देखेंगे तो मेकान चक्रवात 2018 में आया, वायु चक्रवात ये 2019 में आया और जो निसर्ग चक्रवात है ये 2020 में आया।
फसल एवं देशों में देखें तो रबड़ जो है, रबड़ का उत्पादक थाईलैंड है, कहवा का उत्पादक ब्राज़ील है, अभी थोड़ी देर पहले भी देखा था आपने। जैतून जो है स्पेन जो है प्रमुख रूप से जैतून का उत्पादन करता है और गन्ना के उत्पादन में ब्राज़ील जो है वो अग्रणी देश है। विश्व में मछली का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? चाइना है और चाइना पूरे वर्ल्ड के कुल मछली उत्पादन का लगभग 35% हिस्सा जो है अकेले उत्पादित करता है। किस देश में उसकी कुल ऊर्जा आवश्यकता का 99% जल विद्युत से प्राप्त होता है? मतलब जितनी ऊर्जा वो प्रोड्यूस करते हैं उसका 99% सिर्फ एक ही तरीके से, वो किस तरीके से? जल विद्युत से प्राप्त होता है, तो वो देश है नॉर्वे। इसके अलावा पराग्वे एकमात्र इकलौता ऐसा देश है जो अपनी शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट ऊर्जा जो है वो जल विद्युत द्वारा प्रोड्यूस करता है। इसके अलावा अगर ये पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा यानी क्वांटिटी में सबसे ज़्यादा जल विद्युत उत्पादन किस देश के द्वारा किया जाता है, तो वो चाइना के द्वारा किया जाता है। दोनों चीज़ों में फ़र्क है, कंफ्यूज नहीं होना है। वो ये कह रहा है कि देश में ऊर्जा उत्पादन के कई तरीके होते हैं, ठीक है, अलग-अलग तरीकों से ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है, लेकिन पराग्वे ऐसा देश है जो एक ही तरीके से, मतलब उसकी जितनी भी एनर्जी है, जितनी भी एनर्जी वो प्रोड्यूस करता है वो सिर्फ जल विद्युत के द्वारा करता है, अपनी हंड्रेड परसेंट जो एनर्जी है। नॉर्वे जो है वो 99% अपनी जल विद्युत जो है वो 99% जो एनर्जी का प्रोडक्शन है वो किसके द्वारा करता है? जल विद्युत के द्वारा करता है। इसके अलावा एक परसेंट में और ज़्यादा और कुछ अन्य तरीके हो सकते हैं, लेकिन अगर मात्रा के हिसाब से देखा जाए, क्वांटिटी के हिसाब से देखा जाए कि सबसे ज़्यादा जल विद्युत का प्रोडक्शन किसके द्वारा किया जाता है, तो वो चाइना के द्वारा किया जाता है। वादे की भूमि, लैंड ऑफ प्रॉमिस किसको कहा जाता है? तो मिंडानाओ द्वीप को वादे की भूमि के नाम से जाना जाता है। मिंडानाओ द्वीप जो है ये दक्षिण पूर्वी एशिया के फिलीपींस देश का दक्षिणतम और ये दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है। मनीला जो है ये फिलीपींस की राजधानी है। इंडोनेशिया किस देश के साथ में भूमि साझा नहीं करता है? चार देशों के नाम दे रखे हैं आपको, ब्रुनेई, तिमोर लेस्ते, मलेशिया और पापुआ न्यू गिनी। इसमें से इंडोनेशिया जो है वो ब्रुनेई के साथ में अपनी भूमि साझा नहीं करता है। ब्रुनेई जो है ये तीन तरफ से मलेशिया और एक तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है, तो तीन तरफ से तो ये मलेशिया से सीमा लगी हुई है इसकी, और बची हुई एक साइड समुद्र से घिरी हुई है, तो इंडोनेशिया से इसकी सीमा कहाँ से लग जाएगी? इसकी कैपिटल बंदर सेरी बेगवान, याद रखेंगे, कैपिटल भी याद रखेंगे। ब्रुनेई की राजधानी क्या है? बंदर सेरी बेगवान। बाकी जो अन्य तीन देश थे, तिमोर लेस्ते थे, इसकी कैपिटल जो है वो दिल्ली है, दिल्ली नहीं दिल्ली है। मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर है और पापुआ न्यू गिनी की राजधानी पोर्ट मोरेस्बी है। ये तीनों देश Timor Leste, Malaysia, Papua New Guinea, ये तीनों ही देश जो हैं साउथ ईस्ट एशियन कंट्री हैं, ठीक है, दक्षिण पूर्वी एशिया के देशों की कैटेगरी में आते हैं।
पोलिनेशिया द्वीप समूह जो है इसमें कौन कौन से प्रमुख द्वीप आते हैं, इस तरीके का क्वेश्चन पूछा गया। तो पोलिनेशिया द्वीप समूह में एमोआ सॉरी समोआ, टोंगा द्वीप, कुक आइलैंड, तुवालू द्वीप, ताहिती द्वीप, टोकेलो द्वीप, नीयू, फ्रेंच पोलिनेशिया और हवाई द्वीप जो है, ये सारे द्वीप जिनके नाम आप देख रहे हैं ये पोलिनेशिया द्वीप समूह के अंतर्गत आते हैं। पोलिनेशिया द्वीप समूह क्या है? ये एक कह सकते हैं ट्रायंगल एरिया है, त्रिकोणीय क्षेत्र है। और त्रिकोणीय क्षेत्र मतलब यहाँ पर मैंने आपको समझाने की कोशिश की है, ये देखिए आप, ये इस तरीके के क्षेत्र में फैला हुआ है जिसके नॉर्दर्न पॉइंट पर देखेंगे तो हवाई द्वीप पड़ता है। इसके नीचे के जो आधार तल में आप देखेंगे तो पश्चिमी क्षेत्र में न्यूजीलैंड है और पूर्वी क्षेत्र में ईस्टर्न आइस आइसलैंड है, ठीक है, ईस्टर्न द्वीप जो है। तो इस तरीके का क्षेत्र है जिसके सबसे ऊपर वाले हिस्से में हवाई द्वीप है और नीचे आधार तल में देखेंगे पश्चिमी क्षेत्र में न्यूजीलैंड और पूर्वी क्षेत्र में ईस्टर्न द्वीप। इन द्वीपों को हरी मणि के नाम से भी जाना जाता है, यानी पोलिनेशिया द्वीप समूह के जो प्रमुख द्वीप हैं इनको संयुक्त रूप से हरी मणि का नाम भी दे देते हैं। देश एवं राजधानी एंटीगुआ और बारबुडा, इनकी राजधानी सेंट जॉन्स है। डोमिनिका की राजधानी रुसाऊ है। अल सल्वाडोर, इसकी राजधानी सैन सल्वाडोर है। बाहामास की राजधानी है नासाउ, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया के प्रांत और राजधानियों से जुड़े हुए क्वेश्चंस हैं। ऑस्ट्रेलिया के प्रांत हैं New South Wales, Queensland, Victoria, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया। इनकी राजधानी न्यू साउथ वेल्स की राजधानी है सिडनी, क्वींसलैंड की राजधानी है ब्रिस्बेन, विक्टोरिया की राजधानी है मेलबर्न और पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है पर्थ। निम्न में से कौन सा देश बाल्टिक सागर के तट पर स्थित नहीं है? तो सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि तट पर कौन-कौन से स्थित देश हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पर ऑप्शंस नहीं लिखे हैं। मैंने उस क्वेश्चन से जुड़ी हुई जितनी भी जानकारी है उसको यहीं एक जगह पर समाहित करने का प्रयास किया है। तो बाल्टिक सागर के तट पर जो जो देश स्थित हैं उनके नाम आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। डेनमार्क हो गया, Estonia, Finland, Latvia, Lithuania, Sweden, पूर्वोत्तर जर्मनी, पोलैंड और रूस। ये जो देश हैं ये बाल्टिक सागर के तट पर स्थित हैं। बाल्टिक सागर जो है ये उत्तरी यूरोप का सागर है और चारों ओर से जमीन से घिरा हुआ है। एक डायग्राम के द्वारा मैंने यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश की है। जो डार्क वाला एरिया आपको दिख रहा है इस तरीके से, ये जो है, वैसे जब हम वर्ल्ड ज्योग्राफी की स्टैंडर्ड बुक पढ़ेंगे, पूरे विस्तार से जब चीज़ें पढ़ेंगे तो इसमें मैं आपको और बढ़िया तरीके से चीज़ें समझाऊंगा। तो जो मैंने इसको हाईलाइट किया है ये बाल्टिक सागर का क्षेत्र है। यहाँ से और क्या-क्या प्रश्न पूछे जा सकते हैं। यहाँ से ये भी पूछा जा सकता है कि बाल्टिक सागर के उत्तरी पूर्वी क्षेत्र में कौन सा देश पड़ता है, या बाल्टिक सागर की जो नॉर्थ ईस्टर्न बाउंड्री है वो किस काउंट्री, किस कंट्री से लगती है, तो वो फिनलैंड से लगती है। पूर्व में देखेंगे तो एस्टोनिया है, ठीक है, लातविया है, ये दोनों देश जो है इसकी पूर्वी सीमा बनाते हैं। दक्षिण में पोलैंड है, इसके में दक्षिण पश्चिम में देखेंगे तो आप यहाँ पे जर्मनी है, ठीक है। तो ये सारे देश जो है इस तरीके से आप मैप में देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। एक दो क्वेश्चन यहाँ से भी आपके लिए बन सकता है।
बालकास झील जो है ये कहाँ पे है? ये कजाकिस्तान में है। कौन से देश मध्य पूर्व के हिस्से नहीं है? कौन से देश मध्य पूर्व के हिस्से नहीं है? यहाँ पर ऑप्शंस दे रखे थे जॉर्डन और इजराइल, लेबनान और इजराइल, सीरिया और लेबनान, जॉर्डन और तुर्की। ये क्वेश्चन गलत था क्योंकि ऑप्शन में कोई ऐसा ऑप्शन नहीं दे रखा था जो कि सही हो। तो यहाँ पर मैंने इसको थोड़ा सा और एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। मध्य पूर्व की बात हो रही है तो सबसे पहले हम मध्य पूर्व को समझेंगे किस तरीके से, कौन सा क्षेत्र ऐसा है जो मध्य पूर्व कहलाता है। तो यहाँ पर देखिए ऊपर ये जो पार्ट है, ये जो है पार्ट आपको दिख रहा है, ये एशिया महाद्वीप है और ये जो नीचे वाला पार्ट आपको दिख रहा है ये जो है अफ्रीका महाद्वीप है। तो आप यहाँ से समझिएगा, देखिए एशिया महाद्वीप है, एशिया महाद्वीप में ये भारत भी आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे। तो जो मध्य पूर्व की बात हो रही है, मध्य पूर्व सुविधा की दृष्टि से किस क्षेत्र को कहा जाता है? तो एशिया महाद्वीप के जो कह सकते हैं हम दक्षिण वाला क्षेत्र है, पूरी तरीके से दक्षिण भी नहीं कहेंगे इसको। यहाँ से आप देखिए दक्षिण हो गया, ये पश्चिम हो गया, दक्षिणी पश्चिमी क्षेत्र में एशिया महाद्वीप से सटा हुआ ये वाला सागर, ये वाला क्षेत्र जो है, जो कि भूमध्य सागर के लगभग पूर्व में पड़ता है। इसके अलावा इसका कुछ पार्ट जो है अफ्रीका महाद्वीप के उत्तरी क्षेत्र से भी जुड़ा हुआ है। तो ये जो बीच वाला पोर्शन है, ठीक है, ये मिडिल ईस्ट कहलाता है, मध्य पूर्व कहलाता है। तो इस वाले क्षेत्र में कौन-कौन से देश पड़ते हैं? तो वो जॉर्डन है, इजराइल है, इराक है, ईरान है, लेबनान, यमन, कतर, सीरिया, तुर्की, कुवैत, ओमान, सऊदी अरब, फिलिस्तीन, ठीक है, यूएई और साइप्रस, ये सारे देश जो है मिडिल ईस्ट के कंट्री कहलाते हैं। मध्य पूर्व जो है ये पश्चिमी एशिया का क्षेत्र है। मध्य पूर्व जो है ये पश्चिमी एशिया का क्षेत्र है। यहाँ से आप देखेंगे ये एशिया महाद्वीप हो गया, तो ये पश्चिमी क्षेत्र हो गया एशिया का, और इसका कुछ हिस्सा जो है यहाँ पर आपको देखने में ऐसा लगेगा दक्षिण की तरफ है, ठीक है। तो कभी-कभी इसको आ, कह सकते हैं कि दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र भी कह देते हैं हम। तो खास करके अगर पूछा जाए तो ये जो है पश्चिमी एशियाई का क्षेत्र आ जाता है। भूमध्य सागर के पूर्वी तट से लेकर के ये भूमध्य सागर हो गया, भूमध्य सागर, भूमध्य सागर की दिशाएं देखेंगे आप तो ये पूर्व हो गया, ये पश्चिम हो गया, ये उत्तर दक्षिण। तो भूमध्य सागर के पूर्वी क्षेत्र से सटा हुआ है। तो भूमध्य सागर के पूर्वी तट से लेकर के ये हिंद महासागर, हिंद महासागर तक फैला हुआ है और इसी क्षेत्र को हम मिडिल ईस्ट या मध्य पूर्व के नाम से जानते हैं। विक्टोरिया झील से जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछा गया था। विक्टोरिया झील जो है ये अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है और अफ्रीका महाद्वीप में केन्या, तंजानिया और युगांडा में इसका विस्तार है। इसका उपनाम डार्विन का ड्रीम पॉन्ड इसको कहा जाता है। विक्टोरिया झील को डार्विन का ड्रीम पॉन्ड भी कहा जाता है। श्वेत नील नदी का उद्गम विक्टोरिया झील से ही होता है। यहाँ से विषुवत रेखा भी गुजरती है और इस वजह से इस झील की जो प्रकृति है वो उष्णकटिबंधीय टाइप की हो जाती है। इस वजह से इसको उष्णकटिबंधीय झील भी कहते हैं। ये अफ्रीकी भ्रंश घाटी यानी रिफ्ट वैली में स्थित है। अलास्का से जुड़ा हुआ क्वेश्चन था। अलास्का जो है अमेरिका का सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल के हिसाब से और एक तेल उत्पादक राज्य के रूप में ये देखा जाता है। अठारह सौ सड़सठ में, 1867 में अमेरिका ने रूसियों से इसको खरीदा था। बेरिंग जलडमरू मध्य अलास्का और रूस को अलग करता है। अलास्का और रूस को अलग करने वाला जो जलसंधि है वो है बेरिंग जलडमरू मध्य। इंडोनेशिया से जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछा गया था। इंडोनेशिया जो है ये पंद्रह हजार से अधिक द्वीपों का समूह है। लगभग सौ सक्रिय ज्वालामुखी इस इंडोनेशिया में पाए जाते हैं। जावा द्वीप जो है ये माउंट केलुड और माउंट मेरापी, ठीक है, इंडोनेशिया में ही एक द्वीप है जावा द्वीप, इसमें माउंट केलुड और माउंट मेरापी नाम के सक्रिय ज्वालामुखी पाए जाते हैं। इंडोनेशिया दक्षिण पूर्वी एशिया का देश है। इसके अलावा इसका कुछ पार्ट ओशनिया में भी पड़ता है। राजधानी इसकी नुसंतारा है। पहले इसकी राजधानी जकार्ता थी इंडोनेशिया की, अब वर्तमान में नुसंतारा इसकी कैपिटल है। विश्व की सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी इंडोनेशिया में पाई जाती है। इसके अलावा ओवरऑल जनसंख्या के हिसाब से देखें तो विश्व का चौथा सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश जो है वो इंडोनेशिया है। अगला क्वेश्चन था गैलापागोस द्वीप समूह से जुड़ा हुआ, ये कहाँ पर है, ये यहाँ पर किस सागर में इसकी अवस्थिति है, इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया था। तो गैलापागोस द्वीप समूह जो है ये प्रशांत महासागर में है। ये ज्वालामुखी द्वीपों का एक समूह है। इसके अलावा देशों के हिसाब से देखें तो इक्वाडोर का ये एक पार्ट है और इसका क्षेत्रफल जो है वो लगभग साठ हज़ार स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर में ये द्वीप जो है गैलापागोस द्वीप समूह यूनेस्को का पहला विश्व धरोहर स्थल भी बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन राइन नदी को लेकर था। राइन नदी यूरोप की एक महत्वपूर्ण नदी है। उत्तरी जर्मनी की औद्योगिक गतिविधियों के लिए एक महत्वपूर्ण मार्ग का निर्माण जो है राइन नदी के द्वारा किया जाता है। रॉटरडम बंदरगाह जो है राइन नदी के मुहाने पर स्थित है, ये भी आप याद रखेंगे। राइन नदी कुल मिलाकर के छह देशों से होकर के गुजरती है और उन छह देशों के नाम क्या हैं? स्विट्जरलैंड, लिंकेट, लिंकटेंस्टीन, ऑस्ट्रिया, जर्मनी, फ्रांस और नीदरलैंड। ठीक है, तो ये जो क्वेश्चंस आपने देखे थे, देखिए क्योंकि क्वेश्चंस कम क्यों हैं, वैसे हालांकि काफ़ी सारे क्वेश्चंस मैंने करा दिए और काफ़ी सारी जैसे इनकी एक्सप्लेनेशन आप देखेंगे तो जहाँ जहाँ एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत है वहाँ पर मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेनेशन देने की भी ज़रूरत की। ये चीज़ें जल्दी मैं क्यों ख़त्म करा रहा हूँ, क्योंकि अभी आ, कह सकते हैं कि RO ARO में भी थोड़ा सा टाइम है, तो चीज़ों को अगर आप यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का अध्ययन करने के बाद में चीज़ों को देखेंगे थोड़ा सा और अपनी तैयारी को थोड़ा सा और अच्छी तरीके से बनाने का प्रयास करेंगे तो चीज़ें कहीं ना कहीं थोड़ा सा ठीक ठाक तरीके से कंप्लीट करी जा सकती हैं, क्योंकि इससे एक आइडिया आपको मिलता है कि किस तरीके के क्वेश्चंस आपके पेपर में पूछे जाने हैं, क्या ट्रेंड रह रहा है। 2001 से लेकर के 2021 तक लगातार जो है RO ARO का पेपर नहीं हुआ है, इसी वजह से प्रश्नों की संख्या कम है। 2001 से लेकर के 2021 तक लगातार पेपर होते रहते तो प्रश्नों की संख्या थोड़ी सी ज़्यादा रहती। तो ये जो है ज़रूरी चीज़ है, इससे आपको ये पता चल रहा होगा, आपने पहला वाला सेशन देखा, दूसरा वाला आप देख रहे हैं, तो इसमें आपको ये आइडिया तो लग ही रहा होगा कि कौन से ऐसे क्वेश्चंस हैं जहाँ से मतलब कैसे आ, ऐसे कौन से टॉपिक्स हैं जहाँ से क्वेश्चंस जो है रिपीट हो रहे हैं। ठीक है, तो इन टॉपिक्स को विशेष रूप से आप देखें।
तो वर्ल्ड ज्योग्राफी के सारे क्वेश्चंस आपने अब तक देख लिए। इसके बाद में आपको वर्ल्ड ज्योग्राफी में से क्या पढ़ना है तो आपके पास किताबें सबके पास होंगी, तो उस हिसाब से आप अपनी तैयारी को और अच्छा बेहतर बना सकते हैं। इसके बाद में एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी के जितने भी क्वेश्चंस हैं 2001 से लेकर के 2021 तक, जो कि RO ARO के प्रीलिम्स मेंस में पूछे गए हैं, उन सभी की वीडियो कल आपको मिल जाएगी। तो इसी तरीके से जितने भी सब्जेक्ट हैं, जितने भी पार्ट हैं एग्जाम के, जहाँ जहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जनसंख्या नगरीकरण हो गया, ठीक है, कुछ ऐसे पोर्शन हैं पेपर के जिनको हम अक्सर छोड़ देते हैं। हमारा ध्यान कहाँ रहता है? इतिहास पर। हमारा ध्यान कहाँ रह रहा है? जैसे भूगोल पर, तो भूगोल तो एक कह सकते हैं कि बड़ा पोर्शन है ही, पॉलिटी को हम देख रहे हैं, लेकिन कुछ छोटे छोटे टॉपिक्स भी हैं, जैसे आपका जनसंख्या नगरीकरण वाला टॉपिक हो गया, कृषि वाणिज्य व्यापार वाला टॉपिक हो गया, ठीक है, कंप्यूटर वाला टॉपिक हो गया, यहाँ से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। और इन चीज़ों को कंप्लीट करना या इन चीज़ों को कवर करना बहुत ज़्यादा कह सकते हैं मुश्किल भी नहीं होता, काफ़ी कम समय में आप इन सारी चीज़ों को कवर कर सकते हैं। तो उन सभी पोर्शंस को भी जिनको आप नज़रअंदाज कर देते हैं, उन सभी पोर्शंस के क्वेश्चंस भी मैं आपको यहाँ से निकाल करके दूंगा। बहुत जल्दी कर रहा हूँ, धीरे धीरे, आपको पता है कि मैं सारी चीज़ें हाथ से लिखता हूँ तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है। इधर से मैं आपको एनसीईआरटी भी कंप्लीट करा रहा हूँ, स्पेक्ट्रम भी कंप्लीट करा रहा हूँ, धीरे धीरे सारी चीज़ें हो जाएंगी। बस आपको अपना ट्रस्ट जो है वो बनाए रखना है और यहाँ से आपको कभी भी जो है बिल्कुल निराश नहीं होना पड़ेगा। आपके एग्जाम के लिए जो भी ज़रूरी चीज़ें हैं, खास करके मेरा टारगेट फिर भी वही है, यूपीपीसीएस के हिसाब से मैं आपको चीज़ें दूंगा। और कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो मैंने कह सकते हैं एडवांस में तैयार करके रखी हैं, और जब मुझे लगेगा मुझे सही समय है और यहाँ से मुझे बड़ी स्पीड से चलना है और तेज़ी से चीज़ें आपको कंप्लीट करानी है, तो वहाँ से फिर मैं अपनी स्पीड को थोड़ा सा और बढ़ा दूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे फिर एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।